कि वंस अगेन फिर से स्वागत करता हूं आप सभी विद्यारतियों का पैरा मेडिकल के नमर वन चैनल स्टेडी विद रितेश में तो दोस्तों आज की क्लास बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होगी और बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग भी होगी क्योंकि आज की क्ल कोशन हैं जो काफी रिपीटेड हुए हैं है ना तो हम लोग उन सभी प्रस्णों को आज की क्लास में करेंगे तो चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो पहली बारो तो इस चैनल को subscribe कर लो और bell icon को hit कर लो और student एक छोटी से information आप सभी लोगों के लिए जो भी विद्यारती PM और PMD का course करना चाहते हैं crash course 2021 के exam के लिए चाहे आप बिहार से हो, UP से हो या जहारकंट से हो तो एक new batch बच्चों start किया जा रहा है 15-8-2021 से यानि 15 अगस से new batch start किया जा रहा है आप इस batch का subscription लेके अपनी तयारी एकदम perfect तरीके से कर सकते हैं, यहाँ पर आपको all subjects पढ़ाया जाएगा, हर एक subject के अलग-अलग teachers होंगे और केवल only 4 ये 45 students के लिए seat रहेगा तो यदि आप लोग कम समय में एकदम बहतरीन तयारी चाहते हैं एकदम perfect तरीके से पढ़ना चाहते हैं all subjects पढ़ना चाहते हैं हर वो एक topic पढ़ना चाहते हैं जो आपके exam relevant है तो आप लोग जल्द से जल्द इस batch को join कर लीजिए, seat limited है कभी भी full हो सकता है ठीक है, और इसके बाद आप लोग देख सकते हैं हमारी विसेस time में classes जो है, ये daily चलेगा live classes on zoom यानि daily आपको class दिया जाएगा डेड़ से दो घंटे डेड़ से दो घंटे के भी आपको daily live classes दिया जाएगा और साथी साथ weekly doubt session भी चलता है और इसके बाद 120 plus recorded classes भी मिलेगा और student आपको chapter wise notes भी available मिलेगा यानि जो भी subject का class आप लोग कीजिएगा class over हो जाने के बाद हर वो एक topic का आपको notes भी provide करवाया जाएगा तो दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप लोग जो है दिये गए नमर पे हमें contact कर सकते हैं ठीक है तो यदि आप लोग को paid course से related कोई भी जानकारी चाहिए या आपको इस course को join करना हो तो आप लोग 8809802288 पे contact करके अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तो चली student पहला question है gear 1 यहाँ पर है आपको बताना है gear 1 रास्टिय उद्दान यह कहाँ पर है यह भारत के किस राज्ये में स्थित है हरियाना करनाडग आश्रम या गुजरात जल्दी से answer कीजिएगा तो very good यदि आप लोग जवाब दे रहे है option number D देनाप लोग का answer सही है gear 1 रास्टिय उद्दान कहाँ है बच्चो गुजरात में है अब कुछ और भी रास्टिय उद्दान है जो बहुत important हो जाते है जैसे एक है बच्चो कानहा रास्टिय उद्दान जल्दी से बता दीजिए कानहा रास्टिय उद्दान यह भारत के किस राज्ये में स्थित है बच्चो तो ये याद रखना है यानु मध्यापरदेश में स्थित है इसी तरह पूछ लेता है ये भारत के असम राज्ये में स्थित है ठीक है और बच्चो याद रखना है ये एक सिंग वाले गैणडे के लिए यह famous है यह रास्टे उद्दान यह जो काजी रंगा national park है जो की असम में है और यह किस चीज के लिए विख्यात है किस चीज के लिए यह world famous है तो एक सिंग वाले गैंडे के लिए यह रास्टे उद्दान famous है इसी तरह से एक और रास्टे उद्दान है बच्चो आपको याद जिम कारवेट नैसनल पारक जल्दी से बता दीजिए जिम कारवेट नैसनल पारक ये भारत के किस राजय में स्थीत है बच्चों याद रखने है ये भारत के उत्राखंड में स्थीत है ठीक है उत्राखंड यहाँ पर मैं अच्छे से लिख देता हूँ उत्राखंड ठीक है तो जिम कारवेट नैसनल पार्ट जो है ये भारत के उत्रा खंड में इस्तीत है चलिए बढ़ते हैं अगले कुशन की तरफ अच्छा यहाँ पर एक चीज और मुझे बताइए ये जो गीर वन रास्टी उद्यान देख रहे हो जो की गुजरात में है ये किस जानवरों के लि रास्ट पती को दिया गया किस रास्ट पती को दिया गया राधा कृष्णम जी को राजेंदर प्रशाद जी को वीवी गिरी या गिरी अब्दुल कलाम जी को जल्दी से बता दीजे भारत रतन जो है किस रास्ट पती जी को मिला था इन में से तो वैरी गुड याद रखना भारत रत्न जो है डॉक्तर राधा क्रिष्णम जी को मिला था ठीकहे डॉक्तर सभपाली राधा क्रिष्णम जी को मिला था कब मिला था बच्चों यह भी आप लोग याद रख लिजिएगा दूसरे जो वैक्ति थे वो थे सी राजा गोपालाचारी जी ठीक है तो बच्चो आपको याद रखना है सबसे पहले भारत रत्न जो है 1954 में दिया गया कितने वैक्ति को दिया गया तीन वैक्ति को दिया गया डॉक्टर सोपाली राधा कृष्णम जी को सर सीवी रामन जी को और सी राजा गोपालाचारी जी को दिया गया तो यह आपको याद रखना है ठीक है हाँ जी चलिए बढ़ते हैं अगले कृष्ण की तरफ तो स्टुडिंट अगला कृष्ण है इस जाने माने वैक्ति ने आत्म हत्या की थी तो जल्दी से बता दिए किस वैक्ति ने सोसाइट की थी कमिटेट सोसाइट किस वैक्ति के दौरा किया गया था जॉन आफ और के द्वारा या फिर जैड ए भुटो के द्वारा या हिटलर या सद्दाम होशन किस वैक्ति ने आत्म हत्या की थी तो वेरी गुड बच्चो यदि आप लोगा आंसर दे रहे हैं आप्शन नम्मर सी हाँ जी आप्शन नम्मर सी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा यानि हिटलर ने ठीक है हाँ देगे बात आए हिटलर की तो एक कोशन पूछ लेता है मीन काफ मीन काफ पुस्तक के रचना किसके द्वारा की गई है यानि मीन काफ पुस्तक के रचईता कौन है हाजी मीन काफ फुस्तक के रचईता कौन है बच्चो जल्दी से बता दीजिए तो ये हिटलर ही है आपको याद रखना है हिटलर ठीक है मीन काफ फुस्तक जो है किस के द्वारा रचित की गई है तो ये हिटलर के द्वारा रचित की गई है जल्दी से बता दीजिए जो 1857 का विद्रो हुआ था जो 1857 की करांती हुई थी उसमें तात्य टोपे ने इस विद्रो का नेत्रित्व कहां से किया था भोपाल लखनाउ या जहांसी या कांपूर जल्दी से जवाब दीजिएगा बच्चो तो वेरी गोड़ यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नमर डी कांपूर देना आप लोग का अंसर सही है तो याद रखना है तात्य टोपे ने 1857 की करांती का नेत्रित्व कहां से किया था कांपूर से किया था ठीक है चल सब्सक्वादी से बताये जहासी से किस ने नेत्रित्व किया था वेरी गुड़ बच्चो याद रखना है राणी लक्ष्मी बाई-जी ने 1857 की करांती का नेत्रित्व किया था कहां से जहासी से बैगम हजरत महल जी हाँ दोस्तों बैगम हजरत महल जी ने किया था ठीक है बात करेंगे भुपाल से लुपाल से किसने नेतरित्व किया था तो ये भी आपको याद रखना है फाजिल मुहम्बत खान जी ने ठीक है और बच्चों अब बात करेंगे बिहार के बिहार के बारे में यानि बिहार से 1857 की क्रांती का नैतरित्व किसने किया था बता दीजिए ये तो आपको याद होगा तो वेरी गुड बच्चो बिहार से बिहार से जल्दी से बता दीजिए बच्चो बिहार से 1857 की क्रांती का नैतरित्व किसने किया था बिहार स से 1857 की क्रांति का नेतरुट किस ने किया था तो वेरी गूड वीर कुवर सिंग जी ने याद रखना है आपको सब जितने अभी मैं बता रहा हूँ ठीक है तो वीर कुवर सिंग जी ने किया था ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की तरफ अगला कोशन है स्टुडेंट महारास्ट के आतंक रोधी दल के प्रमुख जो 26-11 के हमले में मारे गए थे देखिए बच्चों ये 2011 का पिपर है तो उस समय का ये Current Affairs था ठीक है तो महरास्ट के आतंग रोधी दल के प्रमुक कौन थे जो 26-11 के हमले में मारे गए थे option है AR अतुले दिग विजय सिंग हेमंद करकरे या PG Thomas तो बच्चु याद रखना है ये थे हेमंद करकरे ठीक है जो महरास्ट के आतंग रोधी दल के प्रमुक थे और ये मारे गए थे 26-11 के हमले में ठीक है हाँ तो option number C जो आपके इस question के right answer हो जाए चलिए student अगला question है जोसना चिनप्पा है इस खेल की प्राख्यात खिलाड़ी है यानि आपको बताना है जोसना चिनप्पा का संबंद किस खेल से है boxing, football, hockey या squash जल्दी से बता दीजे जोसना चिनप्पा का संबंद किस खेल से है बच्चों boxing, football, hockey या squash हाँ जी very good यदि आप लोगा answer दे रहे है बच्चों याद रखना है जोसना चिनप्पा का संबंद squash एक game है इसी से इनका संबंद है अब देखिए बात कर लेते हैं कुछ प्रशिद खेलाडियों के बारे में जिनका संबंद विविन खेलों से है ठीक है तो यहाँ पे देखिए बात करेंगे boxing से तो boxing से जो संबंदित खिलाडी है जैसे maricom है पुछा जा सकता है कि maricom का संबंद kis khil से है तो आपको याद रखना है maricom है ना maricom का संबंद kis khil से boxing से है और इसके बाद एक और वेक्टी आ जाते हैं एक और खिलाड़ी आ जाते हैं सिवा आपा इनका भी संबंद की स्किल से है बच्चो बॉक्सिंग से है आपको याद रखना है बात करेंगे फुटबॉल के बारे में तो एक बहुत ही फेमस नाम है बच्चो वाई चुंग भाटिया वाई चुंग भाटिया ठीक है क्या नाम है वाई चुंग भाटिया पुछा जा सकता है कि वाई चुंग भाटिया का संबंद की स्किल से है वाई चुंग भाटिया का संबंद की स्किल से है फुटबॉल से है कभी कभी पूछ लेता है यहाँ पर देखिए तीन लोग का नाम मैं बता दूँगा जो बहुत ही फेमस है ध्यान चंदर जी है ठीक है ध्यान चंदर जी है इसके बाद ध्यान राजपिले जी है ठीक है हाँ और इसके बाद परगट सिंग है ये तीन लोग बहुत ही फेमस है बच्चो तो याद रख ल से है तो होक्की से ही है आपको याद रखना है ठीक है बचो तो चलिए बढ़ते हैं अगले कुशिन की तरफ तो अगला कुशिन है बैरो मेटर का उपयोग इसे मापने में होता है धारा गती वायूदाब या चुमब किया सकती आपको बताना है बैरो मेटर इस यूज टू मेजर करेंट स्पेड एयर प्रेशर या मैगनेटिक पावर जल्दी से बता दीजिए प्यारे बचो बैरा मेट मेटर का उपयोग जो है किसे मापने किया जाता है तो वैरी गुड वायू दाब है ना वायू दाब यानि एट्मोस्फेरिक प्रेशर को मापने के लिए जो है स्पेरो मेटर डिवाइस का यूज चा जाता है आपको याद रखना है ठीक है अदिके बचो बात आई है चुम चुम्बकिये फ्लक्स का ऐसा यूनिट क्या होता है चुम्बकिये फ्लक्स का ऐसा यूनिट क्या होता है बच्चो तो आपको याद रखना है जल्दी से बता दीजे क्या होता है वैबर होता है शाबास वैबर हाजी वैबर होता है और एक और होता है जिसको बोलते है क्या होता है बच्चो यानि magnetic field intensity लिख सकते हैं आप लोग magnetic field intensity इसका ऐसा unit क्या होता है बच्चो जल्दी से बता दीजिए यह पूछा जा चुका है तो वेरी गूड क्या होता है तो इसका होता है ठीक है टेसला होता है ठीक है तो चलिए बढ़ते हैं अगले कुशन की तरफ यदि क्लास अच्छी लग रही हो तो एक लाइक जरूर दे द बता यानि जो फ्रांस का रिवाल्यूशन हुआ था वो कब हुआ था बच्चो बताए अठारा सो उनासी में या सत्रा सो नवासी में या सत्रा सो नवासी में या सत्रा सो नवासी में या सत्तर इसमी में तो वेरी गूड जो फ्रांस का रिवाल्यूशन हुआ था जो फ्रा 1789 में हुई थी यानि option नमर B जो है आपके इस question का right answer हो जाएगा तो बच्चों कभी कभी पूछ लेता है रूसी क्रांती के बारे में भी तो जल्दी से बता दीजिए रूसी क्रांती ये कब हुआ था चलिए दो option देता हूँ 1917 ठीक है 1918 जल्दी से बता दीजिए रूसी क्रांती कब हुआ था तो वेरी गुड़ यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं option नमर A यानि 1917 इस भी दैनापलो का answer सही है तो 1917 में जो है रूसी क्रांती हुआ था आपको बच्चो याद रखना है चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ तो student अगला question है इंटरपोल का मुख्याले कहा है जल्दी से बता दीजिए इंटरपोल का मुख्याले कहा है UK, France, Germany या USA जल्दी से हर एक student बताएंगे where is the main headquarters of Interpol तो very good यदी आप लोग जवाब दे रहे है option number B, then आप लोगा answer सही है तो बच्चो इंटरपोल का मुख्याले कहा है France में तो France के किस सहर में है ये भी आपको याद रखना है एक सहर है, Lyon वहीं पे Interpol का मुख्याले है ठीक है चलिए बच्चो बढ़ते हैं अगले question की तरफ तो चलिए student अगला प्रेशन है कींद्र में पंचाईती राज्य के लिए प्रिथक मंत्राले कब बनवाया गया कब बनवाया गया बच्चो 2004, 1996, 1984 में या 1951 मे जल्दी से बता दीजिए हाँ जी, देखे question यही पूछा है बच्चो प्रिथक पंचाईती राज्य मंत्राले का गठन कब हुआ simple से जानिए पूछा है कि प्रिथक प्रिथक पंचाईती राज्य मंत्राले का गठन किस वर्स हुआ था बच्चो तो याद रखिएगा किस वर्स हुआ था तो यह हुआ था 2004 में तो यदि आप लोगा अंसर कर रहे हैं 2004 वी देन आप लोगों का अंसर सही है अच्छा एक कुशन अगर मैं आप लोगों से पूछू कि किस राज्ये ने सबसे पहले पंचायत राज प्रणाली प् तो यहां से इक मैं प्रणाली प्रारंब की थी तो यह किया था बच्चो राजस्थान ने आपको याद रखना है राजस्थान एक ऐसा राज्ये था ठीक है राजस्थान ना तो राजस्थान पहला राज्ये था जिसने सबसे पहले पंचायति राज्प्रणाली प्रारंब की थी ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कुशन की तरफ चलिए स्टुडेंट अगला कुशन है गुजरात की राजधानी कौन सी है देखिए कितने सिंपल सिंपल प्रस ने पूछे जाते हैं आपके पैरामेडिकल के एक्जाम में तो गुजरात की राजधानी कौन सी है एमदाबाद, जामनगर, राजकोट या गांधी नगर जल्द बात करेंगे वर्तमान समय में गुजरात के मुख्य मंतरी कौन है तो बता दीजिये जल्दी से वर्तमान समय में चीफ मिनिस्टर कौन है, मुख्य मंतरी कौन है गुजरात के तो ये है बच्चो याद रखना है विजे रुपानी जी, विजे रुपानी जी है, ठीक है? और अगर बात करेंगे वर्तमान समय में राज जेपाल कौन है गुजरात का गवर्नर तो ये भी आपको याद रखना है ये कौन है स्री अचार्य देवरत जी है आपको याद रखना है ठीक है हाजी तो मुक्य मंतरी विजयरुपाणी राज जेपाल स्री अचार्य देवरत ज किया गया तो बताएए ऍक वहयक्ति के नाम पर इकर सानी का नाम करन किया गया टार्विन-फॉर्मिए फॉर्ड झाहन ज़्जा थे इसका मैडम क्यूरी हाँ जी इसका मैडम क्यूरी जो है राइट आंसर हो जाएगा ठीक है तो आपको याद रखना है ठीक है तो मैडम क्यूरी के नाम पर एक रसाइनिक अब देखिए कभी कशिन ये भी पूछ लेता है बचो आपके एक्जाम में Ray Deum कि खोज पूछ किस ने की थी जलिसे बता दिजे रे डिय में की किश कि कि ने की थी तो मैडम क्यूरी जी ने की तयाद रखना है चलिए बढ़ते हैं अगले कुशिन की तरप अब देखे एक और कुशन पूछ लेता है कभी-कभी एक नट रुख जाए कभी पूछ लेता है रेडियो सक्रियता की खोच किस ने की थी रेडियो सक्रियता की खोच किस ने की थी ये भी बता दिजी रेडियम से आया हुआ माल लीजे रेडियम के बारे में तो मैं बता दिया लेकिन कभी कभी पूछ लेता है रेडियो सक्रियता की खोच किस ने की थी बता दीजे किस ने की थी तो ये भी याद रखना है है हैंरी बैकुरल ने ठीक है है हैंरी बैकुरल ने किया था ठीक है हाजी रेडियो सक्रियता क के खोज किस नहीं कि थी तो हैं री बैक रोल जी ने किया था चलिए बढ़ते हैं अगले कुशन की तरफ कि चलिए स्टुडेंट अगला कुशन है यह 42 तथा 43 वे यूएसे रास्ट पती थे बुश निक्षन फॉर्ड क्विल्टन तो जल्दी से बता दीजिए तो देगे बच्चो यह कोशन जो है इसमें दो अप्शन करेक्ट होंगे ठीक है यानि देखिए यूएसे के यानि यूनाइटेड स्टेट अफ अमेरिका के जो 42 वे रास्ट पती थे वो कौन थे तो बच्चो आपको याद रखना है 42 वे जो रा रास्ट पती थे वो कौन थे जॉर्ज बुस्त थे ठीक है तो आपको याद रखना है और अगर मैं पूछू यूएसे के प्रत्वरास्ट पती कौन थे प्रत्वरास्ट पती कौन थे तो बच्चो यह थे जॉर्ज वासिंग्टन आपको याद रखना होगा जॉर्ज वासि किसने की थी तो कोलंबस के द्वारा किया गया था अमेरिका का खोज किसके द्वारा किया गया था बच्छो तो यह कोलंबस के द्वारा किया गया था चलिए बढ़ते हैं अगले कुशन की तरफ यदि वीडियो अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पिनाए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो चली स्टूडेंट चली स्टूडेंट अगला कुशन है ये मुख्य मंत्री तथा परधान मंत्री भी रहे थे इंद्रा गांदी, देवे गोडा, बाचपेई, नहरूजी यानि यहां पर प्रेस नहीं पूछा है कि कौन वैक्ती पहले मुख्य मंत्री थे बाद में परधान मंत्री के रूप में नियुक्त किये गए थे पहले तो वो किसी राज्य के मुख्य मंत्री थे लेकिन बाद में वो देश के परधान मंत्री बन गए कौन ऐसे बैखती थे तो वेरी गुड यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं आप लोग का अंसर सही है तो इनका पूरा नाम क्या है बच्चो एचडी देव गोडा हाँ जी एचडी देव गोडा नाम है इनका तो आपको याद रखना है ये पहले ये पहले जो है करनाटक के स देव गोडा है ये देश के परधान मंतरी बने थे आपको याद रखना है ठीक है चले बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अच्छा देखिए बात आई है परधान मंतरी के बारे में ठीक है तो देश के प्रतम परधान मंतरी कौन थे तो ये थे पंडिट जवाहर लाल नहर जी ठीक है लाल बहादूर सास्त्री जी थे बच्छों याद रखना है ठीक है और बात आई है लाल बहादूर सास्त्री जी की तो एक कुशन पूछ लेता है जै जवान जै किसान का नारा किस ने दिया था तो ये लाल बहादूर सास्त्री जी के ही द्वारा दिया गया था क ये इंडो पार्क यूद कब कब हुआ था ये मैं आपको बता चुका हूँ तो आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में जुरूर बताइएगा कि इंडो पार्क यूद कब हुआ था ठीक है चले बढ़ते हैं अगले कुशिन की तरफ तो चले इस्टुठिंट अगला कुश्छिन है टाइगर वोट्स किस खैयल से समद्दीत है टाइगर वोट्स जो कि खिलारी है और पुछा गया है कि इनका समद्द किस खैयल से है बच्चो चेस क्रिकेट फुर्क फुटबॉल गोल्फ जल्दी से जवाब दीजीगा टाइग गॉर्वोटस एक अमेरिकन गॉलफ है, तो इनका संभंध किस गिल से हैं, गॉल्फ से हैं, तो चलिस्टुडेंट, अगला कुषन है, खुली स्थान से भय कहलाता है, एक सब्सकर्ड में, इसको क्या कहेंगे एगोराफोबिया एंडरोफोबिया कैकोफोबिया या एक्रोफोबिया देखिए बचों यहां पर जो फोबिया देख रहे हो आप लोग यह वर्ड इसका मतलब होता है तू फेयर यानि डरना ठीक है तो यहां खुले स्थान से डरना या खुले स्थान से भाई क्या कहलाता है जल्दी से जवाब दीजिएगा student तो very good यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं option number A then आप लोग का answer सही है तो agoraphobia होता है यानि खुले इस्थान से भाई क्या कहलाता है agoraphobia कहलाता है अब देखिए कुछ और भी question हो जाते हैं जो आपके exam में पूछे जा सकते हैं मान लिजिए ये question पूछा गया है तो इससे related भी कही questions पूछे जा सकते हैं जैसे अगर मैं पूछूँ आपसे fear of heights यानि उचाई से डर जिस वैक्ति को उचाई से डर लगता है उसको एक सब्द में क्या कहेंगे हम लोग एक्रोफोबिया उसको क्या कहेंगे एक्रोफोबिया याद रखिएगा एक्रोफोबिया इसी तरह से अगर मैं बोलूँ आपको the fear of water यानि fear of water यानि जिसको पानी से डर लगता हो उसको एक सब्द में क्या कहेंगे उसको एक सब्द में बोलेंगे aquaphobia aquaphobia तो ये सब बच्चो याद रख लीजिएगा ठीक है पुछे जा सकते हैं ठीक है हांजी ठीक है चले बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन है किसने neutron की खोज की थी जल्दी से बता दीजिए प्यारे बच्चो तो जल्दी बताईए यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं option number D then आप लोग का answer सही है तो बच्चो neutron की खोज किसने की थी James Chadwick ने की थी आपको याद रखना है ठीक है अब देखिए यहाँ पर neutron की खोज James Chadwick द्वारा की गई थी कभी-कभी electron के बारे में भी पूछा जा सकता है बच्चो तो electron की खोज किसने किया था यह याद रखना है जे-जे-थॉमसंजी ने जे-जे-थॉमसंजी ने किया था बात करेंगे proton की खोज किसने की थी तो proton की खोज में दो लोग का नाम आ जाता है एक रदर फोड और एक गोल्ड स्टीन ठीक है तो जो भी आपको option में दिखे आप लोग लगा दीजेगा दोनों option नहीं देगा कोई एक ही option देगा या तो रदर फोड देगा या इस तरह से लिक लिजिएगा गोलड इस्टीन ठीक है तो चलिए बढ़ते है अगले question की तरफ चलिए अगला question किसने उपने as great gates भी लिखा था तो बच्छों तो बहुति फेमस उपनियास है बहुत ही फेमस नॉबल है ग्रेट गेट्स भी यह किसके द्वारा लिखा गया है बच्छो तो ऑप्शन ए है जैन ऑस्टेन ऑप्शन भी है नाई पॉल ऑप्शन सी है फिट जरॉल्ड ऑप्शन डी है डिक्शन तो बच्छो याद रखना है तो वैरी अब देंगे एक और राइटर है यह बोत फेमस राइटर है इनका नाम है विएस नाइब ऑल थीक है तो के द्वारा भी एक बहुत ही फेमस बुक लिखी गई है जिसका नाम है इना फ्रेस्टेट और इना फ्रिज स्टेट इस नॉबल के लिखा कर कौन है तो याद रखना है विए स्नाइपाल जी है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कोशिन की तरह